पता है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में कारगिल का युद्ध हुआ था, तो 26 जुलाई 1999 को पाकिस्तान पर भारत की ऐतिहासिक जीत का जश्न मनाने के लिए हर साल ये कारगिल विजय दिवस मनाया जाता है। अब ये इंपोर्टेंट डे वाला क्वेश्चन है, तो अभी 1 जुलाई को राष्ट्रीय चिकित्सा दिवस मनाया गया। इस बार इसकी थीम थी family doctors on the front line. 2 जुलाई को विश्व खेल पत्रकार दिवस मनाया गया। 2 जुलाई को ही अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस मनाया गया और 2 जुलाई को ही विश्व यूएफओ दिवस मनाया गया। 3 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया गया। 4 जुलाई को स्वतंत्रता सेनानी अल्लूरी सीताराम राजू की 125वीं जयंती मनाई गई। 6 जुलाई को विश्व जूनोज दिवस मनाया गया। 7 जुलाई को विश्व क्विस्बिली दिवस मनाया गया। 10 जुलाई को राष्ट्रीय मछली किसान दिवस मनाया गया। 11 जुलाई को विश्व जनसंख्या दिवस मनाया गया। 12 जुलाई को विश्व मलाला दिवस और विश्व पेपर बैग दिवस मनाया गया। 14 जुलाई को बास्तील दिवस मनाया गया। 15 जुलाई को विश्व युवा कौशल दिवस मनाया गया। 17 जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस मनाया गया। 18 जुलाई को नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस और तमिलनाडु दिवस मनाया गया। 18 जुलाई को ये दो इंपॉर्टेंट डे मनाए गए। 20 जुलाई को विश्व शतरंज दिवस मनाया गया और इस बार के विश्व शतरंज दिवस की थीम थी विमेन इन चेस। 22 जुलाई को विश्व मस्तिष्क दिवस और राष्ट्रीय ध्वज अंगीकरण दिवस मनाया गया। 23 जुलाई को राष्ट्रीय प्रसारण दिवस मनाया गया। 24 जुलाई को आयकर दिवस मनाया गया। 25 जुलाई को विश्व ड्राउनिंग प्रिवेंशन दिवस और विश्व आईवीएफ दिवस मनाया गया। तो जुलाई में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पुलिस के लिए स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की है? तो अभी हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर ने गुरुग्राम में पुलिस के लिए स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। गुरुग्राम में पुलिस उपस्थिति और कर्मियों द्वारा गश्त की वास्तविक समय निगरानी के लिए ये स्मार्ट ए बीट प्रणाली शुरू की गई है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी हरियाणा के मुख्यमंत्री ने सोनू फोगाट की पुस्तक अष्टांग योग का विमोचन किया। हरियाणा सरकार ने इजराइल के साथ जल सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने जल संरक्षण के लिए पायलट प्रोजेक्ट सुजल शुरू किया है। हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप हरियाणा ने जीती है। हरियाणा सरकार ने ए अधिगम योजना शुरू की है। हरियाणा सरकार ने मातृशक्ति उद्यमिता योजना की घोषणा की है। भारत का पहला विश्व शांति केंद्र गुरुग्राम में स्थापित किया जाएगा। और हरियाणा के मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सुषमा स्वराज पुरस्कार की घोषणा की। अच्छा, हरियाणा में हर हित स्टोर खोले गए हैं। हरियाणा में कालेश्वर नेशनल पार्क है, सुल्तानपुर नेशनल पार्क है। हरियाणा में खोल ही रेतान वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बेर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नाहर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, चिलचिला वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और खप्परवास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे विश्व बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया है? तो अभी इंदरमीत गिल को वर्ल्ड बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं भारतीय नागरिक इंदरमीत गिल और इन्हीं को वर्ल्ड बैंक का मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया गया। अच्छा, वर्ल्ड बैंक, तो वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई? 1944 को। वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और वर्ल्ड बैंक के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? डेविड मालपास। अच्छा, अभी ओएनजीसी विदेश लिमिटेड के नए प्रबंध निदेशक बने राजर्षि गुप्ता। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ के नए कार्यवाहक अध्यक्ष बने सैफ अहमद। आपको कई जगह सैफ अहमद भी लिखा दिखेगा। केंद्र सरकार ने एमएसपी व्यवस्था को मजबूत करने के लिए गठित समिति का अध्यक्ष संजय अग्रवाल को नियुक्त किया है। रतन इंडिया पावर के एमडी के रूप में ब्रजेश गुप्ता को नियुक्त किया गया है। संघ लोक सेवा आयोग के नए सदस्य बने हैं राज शुक्ला और बीसीसीआई के नए एथिक्स ऑफिसर बने हैं विनीत सरन। ये अभी जो रिसेंट अपॉइंटमेंट हुए हैं ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने किस देश के शरणार्थियों के लिए यूएनआरडब्ल्यूए में 2.5 मिलियन यूएस डॉलर का योगदान दिया है? तो अभी अपने देश भारत ने फिलिस्तीन के शरणार्थियों के लिए यूएनआरडब्ल्यूए में 2.5 मिलियन यूएस डॉलर का योगदान दिया। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब यूएनआरडब्ल्यूए इसकी फुल फॉर्म क्या है? United Nation Relief and Works Agency. क्या है? United Nation Relief and Works Agency.
अब फिलिस्तीन, तो ये है मैप में फिलिस्तीन। फिलिस्तीन की कैपिटल क्या है? अच्छा, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल रामला है, वैसे फिलिस्तीन की भी कैपिटल जेरूसलम है। फिलिस्तीन की करेंसी क्या है? इजिप्टियन पाउंड। और फिलिस्तीन के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? महमूद अब्बास। कौन है? महमूद अब्बास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में Dilip Kumar in shadow of a legend नामक पुस्तक किसने प्रकाशित की है? तो ये फैजल फारूकी ने प्रकाशित की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। प्रसिद्ध अभिनेता थे दिलीप कुमार, इन्हीं पर बेस्ड ये book Dilip Kumar in the shadow of a legend प्रकाशित की गई है और इसे फैजल फारूकी ने प्रकाशित किया है। अच्छा, बुक्स की बात है तो अभी the resilient entrepreneur strategies to set up for success ये बुक लिखी थी धृति शाह ने। Getting the bread the Gen Z way to success ये बुक लिखी प्रार्थना बत्रा ने। एक ये बुक है crunch time Narendra Modi's national security crisis, इसे श्री राम चौलिया ने लिखा है। एक ये बुक है Rahul Bajaj an extraordinary life, इसे गीता पीरामल ने लिखा है। एक ये बुक है डिकोडिंग इंडिया बाबू डोम, इसे अश्विनी श्रीवास्तव ने लिखा। एक ये बुक है the maverick effect the inside story of India's IT revolution, इसे हरीश मेहता ने लिखा है। और एक ये बुक है Chinese spies from chairman Mao to Xi Jinping, इसे रोजर पैलिगोट ने लिखा है। तो ये भी अभी जो रिसेंट बुक लॉन्च हुई हैं वो हैं, ये भी आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सशस्त्र बलों के बीच समन्वय बढ़ाने के लिए तीनों सेनाओं के संयुक्त थिएटर कमांड की स्थापना की घोषणा किसने की है? तो इसकी घोषणा की है हमारे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये जो संयुक्त थिएटर कमांड बनेगा इसमें थल सेना, जल सेना और वायुसेना तीनों की इकाइयां रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने भारतीय टीम का उत्साह बढ़ाने के लिए क्रिएट फॉर इंडिया अभियान शुरू किया है? तो ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया इसकी स्थापना कब हुई? 1984 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? संदीप प्रधान। कौन है? संदीप प्रधान। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की है? तो अभी तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये जो जिला जलवायु परिवर्तन मिशन यानी कि डिस्ट्रिक्ट क्लाइमेट चेंज मिशन होगा, इसमें जिला कलेक्ट्रेटों द्वारा मिशन निदेशक के रूप में और डिस्ट्रिक्ट फॉरेस्ट ऑफिसर के द्वारा जलवायु अधिकारी के रूप में कार्य किया जाएगा। अब तमिलनाडु, तो ये है मैप पे तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अभी एक रिपोर्ट आई और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग स्मार्ट सिटी फंड के उपयोग के मामले में तमिलनाडु टॉप पर रहा। तमिलनाडु सरकार ने आईटीआई के अपग्रेड के लिए टाटा टेक्नोलॉजीज के साथ समझौता किया है। तमिलनाडु राज्य सरकार ने 18 दिसंबर को अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की और तमिलनाडु सरकार ने ही 14 अप्रैल को समानता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने एनम एजुथम योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने कॉलेज के छात्रों के लिए नालियाथिरम कौशल कार्यक्रम शुरू किया है। इकहत्तरवीं सीनियर राष्ट्रीय बास्केटबॉल चैंपियनशिप तमिलनाडु ने पंजाब को हराकर जीती है। भारत का सबसे बड़ा तैरता हुआ सौर ऊर्जा संयंत्र थूथुकुडी तमिलनाडु में स्थापित किया गया और तमिलनाडु सरकार ने ऑनलाइन गेमिंग को विनियमित करने के लिए पैनल गठित किया है। अच्छा, तमिलनाडु में जल्लीकट्टू का आयोजन किया जाता है। आदिपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है। ध्यान रखना, मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है। सब्जियों के उत्पादन में उत्तर प्रदेश नंबर वन पे है। फलों के उत्पादन में आंध्र प्रदेश नंबर वन पे है और चीनी के उत्पादन में महाराष्ट्र नंबर वन पे है। अच्छा, अभी जो खाद्य सुरक्षा सूचकांक जारी किया गया था उसमें भी तमिलनाडु टॉप पर रहा था। तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टे एक्स टू अवार्ड मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बजराम बेगज ने किस देश के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो बजराम बेगज, इन्होंने अभी अल्बानिया के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं बजराम बेगज और ये अल्बानिया के नौवें नंबर के राष्ट्रपति बन गए हैं। अब अल्बानिया, तो ये है मैप में अल्बानिया। अल्बानिया की कैपिटल क्या है? तिराना। अल्बानिया की करेंसी क्या है? अल्बानियन लेक। और अल्बानिया के अब राष्ट्रपति तो यही बने हैं बजराम बेगज। अच्छा, अभी जो रिसेंटली प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट बने हैं वो मैंने यहाँ पे लिखे हैं। शेख मोहम्मद सबा अल सलेम, ये कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने। यायर लेपिड, ये इजराइल के चौदहवें नंबर के प्रधानमंत्री बने हैं। गुस्तावो पेट्रो ने अभी कोलंबिया के राष्ट्रपति के रूप में चुनाव जीता है। जोस रामोस होटा, ये ईस्ट तिमूर के नए राष्ट्रपति बने हैं। एंथनी अल्बनीज, ये ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री बने हैं। और एलिजाबेथ बोर्ने, ये फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है।
अच्छा, यहाँ पे माइंड में ये भी तो आ सकता है कि इंडिया में भी तो नई राष्ट्रपति बनी है, तो उनका नाम अभी सबको पता है। इंडिया की नई राष्ट्रपति बनी है द्रौपदी मुर्मू, इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा नहीं है क्योंकि वो क्वेश्चन आपको याद है। मैं यहाँ पे ऐसे क्वेश्चन लिखे हैं जो आपको याद करने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा कहाँ स्थापित की जाएगी? तो अभी भोपाल में अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा स्थापित की जाएगी। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और प्रतिमा स्थल को युवाओं के प्रेरणा स्रोत के रूप में विकसित किया जाएगा। अच्छा, जून 2022 के जितने भी current affairs competitive exam point of view से इंपॉर्टेंट हैं, उनका अलग से मैंने ये ऑडियो बना दिया है। ये पूरे महीने के current affairs का ऑडियो है। अगर आपने ये ऑडियो सुन लिया तो आपको पूरे महीने के current affairs याद हो जाएंगे। और मैंने ऑडियो इस तरह बनाने की कोशिश की है कि सारे current affairs आपको सुन के ही याद हो जाए। तो इस ऑडियो को आप खबरें ऐप पर सुन सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑडियो रिवीजन के नाम से एक लिंक दिया हुआ है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस ऑडियो को सुन सकते हो। एक बार आप इस ऑडियो को सुन के देखो, आपको पूरे मंथ के current affairs बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एडीबी ने किस प्रदेश में सुरक्षित पेयजल के लिए छियानवे मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी है? तो अभी एडीबी ने हिमाचल प्रदेश में सुरक्षित पेयजल के लिए छियानवे मिलियन डॉलर के ऋण को मंजूरी दी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब मंजूरी एडीबी ने दी, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक। इसकी स्थापना कब हुई? 1966 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? फिलिस्तीन में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मत्सात्सुगु अस्कवा। कौन है? मत्सात्सुगु अस्कवा। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? जयराम ठाकुर। और हिमाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? राजेंद्र अर्लेकर। अभी सिंगल यूज प्लास्टिक बाईबैक योजना ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की है। नारी को नमन योजना ये हिमाचल प्रदेश सरकार ने शुरू की। एनएचपीसी हिमाचल प्रदेश में हरित हाइड्रोजन परियोजना विकसित करेगा। और पहला जैव विविधता पार्क हिमाचल प्रदेश के मंडी में बना है। हिमाचल प्रदेश में थिर गंगा नेशनल पार्क है, ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, ये हिमाचल प्रदेश के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के सकुराजिमा ज्वालामुखी में लगातार तीन दिन तक विस्फोट हुआ है? तो जापान के सकुराजिमा ज्वालामुखी में लगातार तीन दिन तक विस्फोट हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब जापान, तो ये है मैप में जापान। जापान की कैपिटल क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? येन। और जापान के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? फूमियो किशिदा। अच्छा, जापान पहली बार नाटो शिखर सम्मेलन में भाग लेगा।
डब्ल्यू ई एफ के travel and tourism development index में जापान टॉप पर रहा। दुनिया की सबसे बुजुर्ग व्यक्ति केन तनाका का 119 वर्ष की उम्र में निधन हुआ है। ये जापान की थी। दुनिया का पहला डुअल मोड वाहन जापान ने पेश किया। ये रेलवे ट्रैक पर भी चल सकता है और रोड पर भी चल सकता है। हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में जापान टॉप पर रहा और ज्वालामुखी विस्फोट से जापान में एक नया द्वीप बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 टूर डी फ्रांस खिताब किसने जीता है? तो अभी जोनास विंगगार्ड ने 2022 टूर डी फ्रांस खिताब जीता। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देखिए, ये हैं जोनास विंगगार्ड। ये कहाँ के हैं? ये डेनमार्क के हैं। तो ये पहले डेनिश राइडर हैं जिन्होंने टूर डी फ्रांस खिताब जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्वर सम्राट फेस्टिवल का दसवां संस्करण कहाँ शुरू हुआ है? तो स्वर सम्राट फेस्टिवल इसका दसवां संस्करण अभी नई दिल्ली में शुरू हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मनोज मुकुंद नरवणे को भारत और किस देश के बीच संबंधों को मजबूत करने के लिए सम्मानित किया गया? तो मनोज मुकुंद नरवणे इनको अभी भारत और अमेरिका के बीच संबंधों को मजबूत करने के लिए सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। US India strategic partnership forum के द्वारा इनको सम्मानित किया गया है। अब अमेरिका, तो अमेरिका में एक दशक के बाद पोलियो का पहला मामला दर्ज किया गया है। ये न्यूयॉर्क में दर्ज किया गया और अभी एक रिपोर्ट आई है, इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 2021 में भारत के जितने भी लोगों ने नागरिकता छोड़ी है उनका पहला पसंदीदा देश है अमेरिका। अमेरिका की सीनेट ने गन कंट्रोल विधेयक पारित किया है। आरती प्रभाकर को अमेरिका के राष्ट्रपति के विज्ञान सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। और इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन-कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रम्प, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास, ये इंडिया और अमेरिका के बीच की इंपोर्टेंट डिफेंस एक्सरसाइज है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में पेटीएम पेमेंट सर्विसेज के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो अभी नकुल जैन को पेटीएम पेमेंट सर्विसेज लिमिटेड के सीईओ के रूप में अपॉइंट किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अच्छा, ये जो मैंने जून के पूरे महीने का ऑडियो बनाया है, इसमें मैंने पूरे महीने के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs हैं सारे कवर करने की कोशिश की है और ऑडियो को किस इस तरह बनाने की कोशिश की है कि ये आसानी से आपको याद हो जाए। नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑडियो रिवीजन के नाम से लिंक दिया हुआ है, मैं आपको एक बार फिर बोल रहा हूँ, इस ऑडियो को आप एक बार सुनिए ज़रूर। आपको सुनने से फील होगा कि आपको आसानी से current affairs.